क्या आपको डर लगता है जब आपको डॉक्टर कहता है कि आपको Slip Disc हो गया है, स्पाइन में आपकी समस्या आपको तंग कर रखा है सालों साल, और surgery के नाम से आप डर रहे हो, फिर दूसरे डॉक्टर के पास दोस्तों जाते हो, वो भी एक बार फिर एमआरआई करवाता है, यानी बार बार आपकी रिपीटेड एमआरआई हो रही है और आपको वही कहा जा रहा है कि आप ठीक नहीं हो सकते और आपको surgery करनी पड़ेगी। दोस्तों आप मायूस हो जाते हो, परिवार मायूस हो जाता है कि भाई कैसे surgery को आप फेस करोगे। आज मैं कह रहा हूं कि ऐसे एमआरआई से और ऐसे डॉक्टरों के बातों से बिल्कुल घबराइए नहीं। आपका घबराहट आपको परेशान कर सकता है और आपको surgery टेबल पे ले सकता है। आप आज भी ठीक हो सकते हो दोस्तों। हजारों मरीजों को मैं अपने कैरियर में ठीक किया हूं भगवान की इच्छा से। भगवान ने हमें वो काबिल बनाया है। Four stages of pain management दोस्तों इतना सशक्त है, इतना स्ट्रांग थ्योरी है दोस्तों कि इसके सहारे कोई भी पेशेंट दोस्तों ठीक हो सकता है। आपकी लोअर स्पाइन हो या अपर स्पाइन हो, कहीं पे भी डिस्क की समस्या है, बिल्कुल घबराइए नहीं। तत्काल मुझे व्हाट्सएप डालो double eight two double six seven six three zero three में। मैं एमआरआई देखने के बाद अगर आपको बुलाता हूं तो जरूर आइए और surgery से बचिए। दो टिप्स आपको ऐसे ही बैठे बैठे दोस्तों दे रहा हूं। एक, कभी भी अपने बॉडी का जो बैलेंस है उसको बिगड़ने ना दें और अपने आप को बहुत ज्यादा बलशाली ना माने कि मैं ये भी उठा लूंगा, मैं ये भी कर लूंगा, मैं वो भी कर लूंगा, किसी भी उम्र में। यहीं पे हम धोखा खा जाते हैं। किसी भी तरीके का वजन उठाने के पहले तीन बार जरूर सोचें। जैसे फॉर एग्जाम्पल एयरपोर्ट जाते हैं, कोई एक बड़ा सा अटैची है, हम सोचते हैं उसको उठाएंगे और लेके दूसरे जगह रख लेंगे या उस रोलर पे रख लेंगे, या कहीं पे भी कोई ऐसा सामान है जिसको हम उठा के दूसरे जगह प्लेस कर लेंगे। यही हमें नुकसान देता है, यही हमें Slip Disc दोस्तों करवाता है। कभी भी अपने ताकत का गलत इस्तेमाल ना करें, ना ही गलत आकलन करें दोस्तों। मसल्स आपका धोखा दे सकता है, स्पाइन आपका धोखा दे सकता है और आप परेशान हो सकते हो। मेरे जीवन में जो मैंने सीखा उसमें मैंने दो तीन चीजें देखा। एक, जो जिम वगैरह पे जाते हैं वहां पे जो नॉन प्रोफेशनल लोग होते हैं, जिनको ना स्पाइन के बारे में पता, ना मसल्स के बारे में पता, ना लिगामेंट के बारे में ठीक से पता, वो आपको वेट लिफ्टिंग करा देते हैं, वजन आपसे उठा लेते हैं, फिर आपका डिस्क दोस्तों खराब हो जाती है। Slip Disc हो गया, डिस्क बल्ज हो गया, ये जो समस्या है ये आपके नर्व को दोस्तों खराब कर सकता है और आप एक तरह से अपाहिज हो सकते हो। बचने का तरीका दोस्तों बहुत है, कई वीडियो में मैंने इसको शेयर किया हूं। आज के वीडियो में बस इतना कहना चाहता हूं ऐसा अगर समस्या आया तो गर्म सिकाई तुरंत ना करें। हमेशा जब भी कोई समस्या आता है इस तरीके का एक्सीडेंटल, तो आप ठंडा सिकाई दोस्तों करें। इससे आपका इन्फ्लेमेशन कम होगा। अंदर जो रैप्चर वगैरह होने के कारण या डिस्क में अगर प्रॉब्लम आया है तो वहां से जो हीट जनरेट हो रहा है वो ठंडे सिकाई के कारण सबसाइड हो जाएगा। यानी आइस थेरेपी आप वहां पे करें, बार बार करें, हर दो चार घंटे में करें दोस्तों, तो आप देखोगे सूजन भी कम हो जाएगी, वहां की हीट भी कम हो जाएगी और आपका जो डैमेज एरिया है वो धीरे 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 ठीक होने लग जाएगा और आप बच जाओगे। लोग हैं फटाफट आए और बाम वगैरह लगाए, गर्म सिकाई किए, दो चार बार कर लिए, उसके बाद फिर बेड में आ गए। इससे दोस्तों बचनी चाहिए। दूसरी बात है दोस्तों, कभी भी अपने आप को ओवरलिफ्टिंग ना करें, अपने आप को उस स्थिति तक ना लें जहां पे आपको एक समस्या फेस करना हो। मैं एक एग्जांपल देता हूं। एक पेशेंट थे मेरे, उनके हस्बैंड, एक बात को बीस साल हो गया, अपने घर में संडे में कुछ काम कर रहे थे और सफाई वगैरह, और वो ड्रॉ को खींच रहे थे, लक्कड़ के ड्रॉ को, और बहुत दिन से जाम पड़ा हुआ था बारिश में, और सडनली वो ड्रॉ खुल गया और ये जर्क खाए और पीछे आ गए और उन्हें सीवियर Slip Disc हो गया। लोअर बैक उनका एल फोर एल फाइव बिल्कुल बाहर आ गया और सीधे अस्पताल एडमिट होना पड़ा। पचपन दिन दोस्तों बेड पे रहे एक छोटी सी गलती के लिए। तो आप ऐसे गलतियों से दोस्तों बचिए। कभी भी किसी भी तरीके से अगर आपको समस्या होती है तो जैसे मैंने कहा, आप आइस थेरेपी पहले कराइए दो तीन दिन, उसके बाद फिर आप ठंडा गर्म सिकाई आप अल्टरनेटिव करके कर सकते हो। इससे आपको जबरदस्त दोस्तों लाभ होगा। और आप याद रखें, पहले ठंडा दो तीन दिन ठंडा ठंडा सिकाई करिएगा, उसके बाद में जाके ठंडा गर्म, और लास्ट में अगर बहुत ज़्यादा समस्या है तो आठ नौ दिन के बाद आप गर्म सिकाई लगातार आप कर सकते हैं सुबह शाम, जबरदस्त फायदा होगा। मेरी किताब में दोस्तों ऐसे हजारों टिप्स लिखा हूँ, my health in my hand. Online मंगाओ अमेजन से या फिर हमसे डायरेक्ट मंगाओ, जिसमें डिलीवरी चार्ज दोस्तों आपको देना नहीं पड़ेगा। ट्रेनिंग प्रोग्राम ACUPRESSURE का रखा हूँ, जिसमें हर तरह का एक्सरसाइज, हर तरह का ACUPRESSURE का प्रैक्टिकल नॉलेज, कैसे बचोगे आप अलग अलग बीमारियों से, ये आपको डायरेक्टली मैं सिखाने वाला हूँ। तीन दिन की कोर्स है, प्रोफेशनल भी आइए और जो लोग बीमार भी हो वो भी दोस्तों रजिस्ट्रेशन कराओ। व्हाट्सएप करो double eight two double six seven six three zero three में, double eight double zero four zero three seven five eight में दोस्तों। हर तरह से मैं आपको इक्विप करना चाहता हूं, बाकी आपकी भाग्य है, आपकी कर्म है, मेरा जो धर्म है वो मैं कर रहा हूं। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।